जिले में चर्चा का विशे बना एक बकरा जिसकी सेवा खुशा मात में रहता है पूरा परिवार भुझा चना मक्का के हुँ है जिसका भोजन जी हाँ आप देख रहे हैं इंडियन प्राइम नियूस मैं आपके साथ हूँ अर्चित हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे बकरे की जो चर्चा का विशे बनकर रह गया है दरसल जिले के मुख्याले से करीब 35 किलोमीटर दूर देरापूर तहसील ठीट के रत्नियापूर गाउं निवासी किसान स्यू कुमार तिवारी के घर एक बकरे ने जन्म लिया था जन्म के बाद समाने जानवरों की तरह ही उसे खाने में भूसा और बकरी का दूद मिलता था लेकिन कुछ दिनों बाद रत्नियापूर गाउं आए एक फकीन ने बकरे को देख कर कुछ ऐसा बोल दिया जो की बकरे की इजट एक रिस्तेदार की तरह है और सुरत चाह एक रास देता की तरह होने लगी फकीर ने बकरे को देख बकरा मालिक शूकुमार से कहा बकरे के पेट के दोनों तरफ के हिस्से में अल्ला लिखा है जिसकी वज़े से इसकी कीमत लाखों में हो सकती है जैसा ही स्यूकुमार ने फकीर की बात सुनी वैस सन रह गया फिर क्या था किसान ने बक्रे का नाम बट्टू रख दिया और उसकी सेवा खुशा मात में पूरा परिभार लग गया और उसे खाने में सूखे भूसे की जगए भूझे हुए मक्का चना और गेहू मिलने लगे और भाट्ट्टू को देखने के लिए लगों की भिड़ जमाहोने लगी बात विदेशों तक पहुंच गई इसी भी सावधी अरा साइथ अन्य देशों के लोगों ने बक्रे की कीमत लगाने रतनियापूर गाउं आने लगे विदेशियों ने बकरे बट्टू की कीमत एक करोड रुपे लगाई पर हैरान करने वाली बात तो ये है कि किसान ने अपने बकरे बट्टू की कीमत एक करोड पच्चिस लाग रुपे वागी है आज भी लोग बकरा खरीदने के लिए रतनियापूर गाउं सियुकुमार के घर पहुँच रहे हैं आपको कैसे जानकारी हुई कि इसमें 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 हमको एक फकी दवारा तेरा दिन का बच्चा था बट्टू बट्टू नाम से जानते हैं उसे एक कलोग रोप है लग चुका एक पच्चीस की मांग थी यह जो लागडाउन की वज़े से नहीं जा रहा है अधा खा आते तो बहुत दूर दुक्ति पार्टी है अभी तक कहा का कि लोग आ चुके हैं अब है तक कमसे पांच जगा गया चुके हैं आई सब बिदेशी लोग हैं बिदेशी का दलाल आया मेरे पास आई सुल्ग जड़ बिदेशी का दलाल आया मेरे पास